नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आप सभी को एक ऐसी खबर बताने वाला हूं जिसे सुनने के बाद आपको विश्वास नहीं होगा। जी हां, बर्थडे केक ने बचाई दो भाइयों की जान, पीछे पड़ गया था तेंदुआ। दोस्तों, Madhya Pradesh में दो भाइयों पर तेंदुए के हमले का मामला सामने आया है, जहां दोनों भाइयों ने सूझबूझ के साथ अपनी जान बचाने में सफलता हासिल की है। दरअसल फिरोज और साबिर मंसूरी नाम के दो भाइयों बुरहानपुर में फिरोज के बेटे की जन्मदिन की पार्टी में जा रहे थे। तब अचानक से तेंदुआ एक गन्ने के खेत से बाहर निकल आया और उन पर हमला कर दिया। जब दोनों भाइयों को जान बचाने का कोई हल नजर नहीं आया तो उन्होंने तेंदुए के मुंह पर केक फेंक दिया और बाइक से भागने में कामयाब रहे। वहीं इस मामले में एक वन अधिकारी ने बताया कि जब आपको खतरा महसूस होता है तो आपकी पहली प्रवृत्ति ये होती है कि आप खुद को बचाने के लिए जो कुछ भी कर सकते हैं वो करें, और उन्होंने यही किया। उनके पास एक केक था और उन्होंने उसे तेंदुए के ऊपर फेंक दिया। जानकारी के मुताबिक अब केक तेंदुए पर फेंका गया तो तेंदुए ने दोनों भाइयों का पीछा करना पूरी तरह से छोड़ दिया और वापस जंगल की तरफ चला गया। वहीं साबिर ने कहा कि तेंदुए ने 500 फीट तक उनका पीछा भी किया, लेकिन अब वो बाल-बाल बच गए। जानकारी के मुताबिक भारत में तेंदुओं की संख्या 2014 और 2018 के बीच 60% से ज़्यादा बढ़कर लगभग 13,000 तक हो गई है। वहीं सरकार के मुताबिक तेंदुए Madhya Pradesh में अब सबसे ज़्यादा बड़ी संख्या में हैं। माना जाता है कि तेंदुए वयस्कों की तुलना में बच्चों पर जल्दी हमला करते हैं। पिछले महीने कश्मीर में भी एक इसी तरह की घटना देखी गई थी, जहां पर एक बच्ची को तेंदुआ उठा ले गया और उसकी बॉडी मिली थी उसके बाद। तो साफ है कि तेंदुए के हमले से ये दो भाई बहुत ही मुश्किल से बचे हैं और केक की वजह से ये लोग बच गए। तो यही था वीडियो में। वीडियो को लाइक करना, इसे शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।